क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि एक छोटे से दाग की वजह से आपको अपनी फेवरेट ड्रेस अलमारी में बंद करके रखनी पड़ गई? अक्सर ऐसा होता है कि बहुत बचाने के बाद भी हमारे कपड़ों पर दाग लग जाते हैं। भले ये दाग बेहद छोटे हों, लेकिन उनकी वजह से पूरे कपड़े की शोभा बिगड़ जाती है और हमें मजबूरी में उस कपड़े को बंद करके रख देना पड़ता है। पर अगर आपको अलग-अलग तरह के दाग छुड़ाने का उपाय पता हो तो आपकी ये मुश्किल थोड़ी कम हो सकती है। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि हर दाग को एक ही तरीके से नहीं छुड़ाया जा सकता है। हर दाग को छुड़ाने का अपना एक तरीका और उपाय होता है। यहाँ कुछ ऐसे घरेलू तरीके दिए जा रहे हैं जिसके प्रयोग से आप स्याही के मतलब कि इंक के दाग को कपड़े से बिना किसी परेशानी के हटा सकती हैं। तो चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में आए हुए बेल बटन को भी दबा दीजिए। तो चलिए जानते हैं, कपड़ों से स्याही के दाग हटाना भी बहुत मुश्किल काम होता है। वैसे तो बहुत से तरीके हैं जिनके द्वारा हम स्याही के दागों को हटा सकते हैं, पर कुछ तरीकों में टाइम ज़्यादा लगता है और अगर आपके स्कूल जाने वाले बच्चे हैं तो ये प्रॉब्लम आपकी हर रोज़ की होगी। ऐसे में कोई लॉन्ग प्रोसेस करना पॉसिबल भी नहीं हो पाता है। तो आज हम यहाँ आपको बहुत ही आसान से दो तरीके बताएंगे। सो, पहला है नेल पॉलिश रिमूवर से। नेल पॉलिश रिमूवर घर में आसानी से मिल जाने वाली चीज़ है। यह किसी भी कॉस्मेटिक स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। इससे इंक के दागों को आसानी से हटाया जा सकता है। बस करना क्या है, जहाँ दाग लगे हैं उस जगह नेल पॉलिश रिमूवर को कॉटन यानी कि रुई में, अगर रुई नहीं है तो आप सूती कपड़े के टुकड़े पर लेकर दाग पर कुछ देर के लिए लगा दें। यहाँ आपको रगड़ना या घिसना नहीं है, वरना तो स्याही का दाग फैल जाएगा। इसलिए बस लगाना है या आप उसी जगह थोड़ा थपथपा कर भी लगा सकती हैं। ऐसा आपको तब तक करना है जब तक कि दाग चले नहीं जाते हैं। एक बार दाग के जाने के बाद जिस भी तरह से आप कपड़ों को धोती हैं उन्हें धो लें। तो चलिए चलते हैं दूसरे तरीके की तरफ। तो दूसरा तरीका है स्प्रिट से। स्प्रिट से भी आप कपड़ों के दाग आसानी से निकाल सकती हैं। यह भी आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी और ये ज़्यादा महंगी भी नहीं आती है। इससे दाग हटाने के लिए वही कॉटन में या सूती कपड़े में लेकर उस जगह लगा देना है और ऐसे ही जब तक करना है जब तक कि दाग कमज़ोर नहीं हो जाता। इस प्रक्रिया को आपको दोहराते रहना है और जब दाग कमज़ोर हो जाए तो गुनगुने पानी में डिटर्जेंट डालकर वॉश कर लेना है। इसके अलावा आप अल्कोहल से भी साफ़ कर सकते हैं और अगर दाग ज़्यादा दिनों के और गहरे हो गए हैं तो आप दो भाग अल्कोहल में एक भाग अमोनिया मिलाकर कपड़ों को धो लें। इससे भी दाग आसानी से निकल जाते हैं। मैंने टूथपेस्ट से भी दागों को हटते देखा है, पर कई लोग बोलते हैं कि टूथपेस्ट से दाग नहीं हटते, तो इसका एकमात्र कारण यही है कि वो जेल युक्त टूथपेस्ट का यूज़ कर लेते हैं, जिसके कारण दाग नहीं जा पाते हैं। तो अगली बार जब भी आप टूथपेस्ट से दाग को हटाएं तो बिना जेल का टूथपेस्ट ही यूज़ करें। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए हेल्पफुल भी रही होगी।
मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye, जय माता दी।